रायन का कॉलेज ख़त्म होने वाला था। रायन, उसका दोस्त श्याम और उनकी और दो दोस्त मारिया और सोफिया ने मिलके एक प्लान बनाया। उन्होंने सोचा कि जिस दिन उनका कॉलेज ख़त्म हो जाएगा, उस दिन वो लोग कोई ट्रिप पे जाएंगे। तो वो लोग इंटरनेट पे सर्च करने लगे best places to visit nearby and उनको बहुत सारे सजेशंस आए। तभी रायन ने बोला कि हमें बीच चलना चाहिए। वो बीच उनके शहर से ज़्यादा दूर नहीं था, वो सिर्फ तीस किलोमीटर दूर था। तब वो लोग सोचने लगे कि उन्हें कहाँ रहना चाहिए। तभी श्याम ने कहा कि उस बीच के पास में उसके चाचा का एक घर है और वो ऐसा घर है जिसमें वो चारों आराम से रह सकते थे। तो उन्होंने सब मिल के डिसाइड किया कि वो लोग श्याम के चाचा के घर में ही रहेंगे। और श्याम के चाचा बहुत अच्छे थे, तो उन्होंने श्याम को इजाज़त दे दी थी कि वो जब भी चाहे वहाँ पे आके रह सकता है। तो अभी ये लोग को प्लान तो सेट था। अभी दिन था कॉलेज के फेयरवेल वाले दिन, यानी वो लोग का आखिरी डे कॉलेज का। सभी लोग उस दिन बहुत ही ज़्यादा एक्साइटेड थे। सब कुछ रेडी था। श्याम, सोफिया, मारिया और रायन ने अपनी पैकिंग बहुत पहले ही कर चुकी थी। तो फेयरवेल वाले दिन उन सभी ने अपने घर वापस जाके अपने लगेज लिए, खुद वो रेडी हो गए और वो लोग वहाँ से चल दिए उस बीच के तरफ जाने के लिए। वो लोग जैसे ही बीच जाके पहुँचे, उन्होंने देखा कि समंदर कितना सुंदर लग रहा है। वो लोग को पहुँचते पहुँचते रात हो गई थी और अब मून निकल आया था। उस मून के अंदर वो सी बहुत ही ज़्यादा ब्यूटीफुल लग रहा था। सोफिया, मारिया ये देख के बहुत ही ज़्यादा खुश और एक्साइटेड थी। वो लोग वेट नहीं कर पा रही थी बीच में जाने के लिए। इसलिए रायन और श्याम ने उन दोनों का भी लगेज लेके अपने चाचा के घर में रख दिया। उसके चाचा का घर एक परफेक्ट स्पॉट पे था, वो बीच के जस्ट सामने ही था। रायन और श्याम ने गाड़ी से निकाल के सारा लगेज घर पे सेट कर दिया था और फिर वो लोगों ने घर से कुछ खाने का सामान लेके बीच में पहुंच चुके थे। तभी उन्होंने देखा कि मारिया और सोफिया ने एक बहुत अच्छा बॉनफायर सेटअप किया है। चारों दोस्त उस बॉनफायर के आजू बाजू बैठ गए।
और आपस में बात करने लगे। वो पल बहुत ही ज़्यादा सुंदर था, वो व्यू बहुत ज़्यादा सुंदर था। वो सब लोग मेस्मराइज्ड रह चुके थे। वो सब बहुत ही ज़्यादा खुश थे क्योंकि उनका कॉलेज ख़त्म हो गया था और अब बस उनको कोई नौकरी करनी थी। सब बता रहे थे कि उनको कौन सी कौन सी नौकरी करनी है और उनको क्या क्या ऑफर्स मिल चुके हैं। तभी श्याम के दिमाग में एक आइडिया आया। उसने सोचा कि क्यों ना लड़कियों को डराया जाए, इसलिए उसने एक कहानी सुनाई लड़कियों को। श्याम कहता है, तुम तीनों जानते हो क्या, यहाँ पे एक बहुत ही ज़्यादा प्रचलित कहानी है, मैं तुम्हें सुनाता हूँ, तुम लोग सुन के बहुत ही ज़्यादा हैरान रह जाओगे। तो कहानी कुछ इस प्रकार से है। कुछ सालों पहले की बात है, एक लड़की थी, उसका नाम मैं भूल रहा हूँ, चलो अभी के लिए उसका नाम हम लोग मिनी रख देते हैं। तो मिनी को एक डैर मिला था, उसे शीशे के सामने जाके तीन बार एक शब्द कहना था। क्या तुम लोग गेस कर सकते हो क्या होगा? तभी सोफिया ने कहा, कहीं तुम bloody mary की कहानी तो हमें नहीं सुना रहे हो, ये सब कुछ नहीं होता है, ठीक है? तभी श्याम बोलता है, तुम्हें बहुत पता है, मुझको बोलने तो दो। फिर बोलता है, हाँ तुमने वैसे गेस तो सही किया, bloody mary. उसने तीन बार bloody mary बोला अपने कमरे में। उसके हाथ में एक मोमबत्ती थी और रात के बारह बजे उसने तीन बार bloody mary बोला था शीशा को देखते हुए। और तभी उसके सामने एक औरत प्रकट हुई और उसके हाथ में एक बच्चा था और वो देखने में बहुत ही ज़्यादा डरावनी थी। कुछ ही दिनों में मिनी मर गई। किसी को नहीं पता मिनी कैसे मरी और क्यों मरी, पर लोगों को लगता है क्योंकि उसने वो डेयर एक्सेप्ट किया था और उसने bloody mary बोला था, इसलिए वो मर गई। तभी मारिया ने अपनी वॉच देखी, फिर उसने श्याम को देखा, फिर उसने अपने बैग को देखा और बैग में से उसने एक शीशे को निकाला जो उसके पास था। वो अपना हैंड बैग हमेशा अपने साथ ही रखती थी। बाकी लोगों को तो लगता था कि उसमें वो सोना लेके जाती है, पर किसी को नहीं पता था वो अपने बैग को अपने पास क्यों ही रखती थी। उसने उसमें से अपना मिरर निकाला और फिर उसने श्याम से कहा, चलो देख लेते हैं तुम जो कहानी बता रहे हो सच है भी कि नहीं। अभी एग्जैक्ट बारह बज रहे हैं और जैसा कि तुमने बताया कहानी में उस लड़की ने बारह बजे के ही अराउंड कभी बोला होगा bloody Mary bloody Mary bloody Mary. So चलो ट्राई करके देख लेते हैं। और उसने बिना किसी का बात सुने जल्दी से शीशे में अपने आप को देखते हुए तीन बार bloody mary बोला।
और फिर वो लोग वेट किए, पर जैसा श्याम ने कहानी में बताया था वैसा कुछ नहीं हुआ। फिर चारों दोस्त हंसने लगे, ये सोचिए कि ये सिर्फ अफवाह है और ऐसा कैसे हो सकता है, ये बस लोगों को डराने का एक तरीका है। फिर रायन ने बोला, कहीं ये इसलिए तो काम नहीं किया क्योंकि हमारे पास कैंडल नहीं थी। फिर मारिया बोलती है, इतना बड़ा बॉनफायर है, कैंडल का क्या ही ज़रूरत है, बस कुछ होना चाहिए था थोड़ा सा इल्यूमिनेटिंग कि हम लोग अपना चेहरा उसमें देख सके, राइट। और वैसे भी अगर मैं बाथरूम में जाके भी एक कैंडल के साथ बोलती ना, ये काम नहीं करने वाला था। तभी रायन शांत हो गया। उसे कुछ अजीब सा लग रहा था। उसे लग रहा था कि उन्हें कोई देख रहा है। तभी पीछे से एक आवाज़ होती है। चारों दोस्त उस आवाज़ की तरफ देखते हैं कि वो कैसी आवाज़ थी, पर उन्हें वहाँ पे कोई नहीं दिखता है। उन्हें लगा कि कोई जानवर होगा शायद। फिर वो लोग वहीं पे आपस में बात कर रहे थे, ड्रिंक्स पी रहे थे। उन्होंने बहुत सारी कोल्ड ड्रिंक्स लेके आई थी। तभी रायन ऊपर आसमान में देखता है। सोफिया उससे पूछती है, क्या देख रहे हो? रायन बोलता है, ऊपर देखो तो तुम्हें कुछ अजीब सा नहीं दिख रहा? उन सभी ने ऊपर की तरफ देखा। कुछ तो था वहां पे, पर वो क्या था वो समझ नहीं पा रहे थे। तभी रोने की आवाज़ आती है। श्याम को समझ नहीं आ रहा था कि हो क्या रहा है। फिर उसने बोला, रुको मैं देख के आता हूँ कि ये आवाज़ कहाँ से आ रही है। तभी रायन बोलता है, रुको रुको मैं भी तुम्हारे साथ चलता हूँ, तुम दोनों यहीं पे रहना। उसने ऐसा मारिया और सोफिया को कह कि वो श्याम के साथ उस आवाज़ के पीछे चल पड़ा। वो आवाज़ और ज़्यादा तेज़ होते जा रही थी और वो आवाज़ समंदर के बीच से आ रही थी। उन्हें समझ में नहीं आया कि वहाँ से आवाज़ कैसे आ सकती है। फिर अचानक से आवाज़ आना बंद हो गया। उनको समझ में नहीं आया। पहले तो श्याम को लगा कि हो सकता है किसी को मदद चाहिए होगा इसलिए वो आवाज़ लगा रहा हो, पर जैसे ही वो वहाँ पे जा रहा था अचानक से वो आवाज़ बंद हो गई। फिर जब उसे पता चला कि आवाज़ समंदर की तरफ से आ रही है, तब श्याम ने बोला, हो सकता है ये आवाज़ किसी ऐसे पर्सन से आ रही हो जो डूब रहा हो, हमें उसे ढूंढना चाहिए। श्याम और रायन ने बहुत ढूंढा पर उन्हें समंदर में कोई प्राणी ही नहीं दिखा, ना तो कोई जानवर ना तो कोई इंसान, उससे कोई दिखाई नहीं दिया। बहुत देर ढूंढने के बाद श्याम और रायन वहाँ से चल दिए, वापस जहाँ से वो लोग आए थे।
उन्होंने वहाँ पे जाके सोफिया और मारिया से कहा, चलो अभी हमें घर के अंदर चलना चाहिए, बहुत ज़्यादा समय हो गया है हमें बाहर होते हुए, अभी लगभग एक बजने वाले हैं, कोई भूत नहीं तो कोई जानवर ज़रूर आके हमें खा जाएगा। तभी सोफिया ने कहा, बीच में कौन सा जानवर आके हमें खाएगा? तभी श्याम बोलता है, पता नहीं, क्या पता समंदर में से कोई भयानक ऑक्टोपस निकल आए और हमारे ऊपर अटैक कर दे। चलो ना सोफिया, इतना क्यों जिद करती हो? फिर वो चारों लोग उसके चाचा के घर के अंदर चले गए। फिर वो लोग सोने लगे। तभी अचानक से मारिया नींद से जागती है। उसे ऐसा लगा कि उसके पैरों के सामने से कोई गया, पर फिर थोड़ी देर बाद जगने के और इधर उधर देखने के जब उसे कोई नहीं दिखा तो वो वॉशरूम में चले गई। जब वो वॉशरूम में गई तो उसने अपने रिफ्लेक्शन को शीशे में देखा। वैसे ये कोई डरावनी बात नहीं थी, सभी को अपनी रिफ्लेक्शन आईने में दिखती ही है। आईने में उसका जो स्किन कलर था वो डार्क हो गया था, वो डिफरेंट स्किन कलर था उससे। उसे पहले समझ में नहीं आया, फिर उसे लगा कि हो सकता है वो नींद में है इसलिए उससे वैसी चीज़ें दिखाई दे रही है। फिर वो वहाँ से चले गई। जैसे ही वो दरवाजे पे पहुंची, उसने वापस से पीछे मुड़ के देखा तो उसमें उसने देखा कि उसका रिफ्लेक्शन अभी भी वहीं पे है, जबकि वो दरवाजे के सामने है और शीशा दूर है और उसका रिफ्लेक्शन उस पर हो ही नहीं सकता था, पर फिर भी उसे अपनी रिफ्लेक्शन उस पर दिखाई दे रही थी। तभी उस रिफ्लेक्शन ने स्माइल किया। ये देख के मारिया डर गई। वो वहाँ से भागने ही वाली थी कि दरवाज़ा अपने आप बंद हो गया। वो फिर से पीछे मुड़ के देखी तो अब रिफ्लेक्शन वहाँ पे नहीं था, पर फिर मारिया को लगा कि उसके पीछे कोई है। जैसे ही उसने पीछे देखा तो उसे एक औरत हाथों में एक बच्चे को लिए हुए दिखाई दी। ये देख के मारिया बहुत ही ज़्यादा डर गई और उसने ज़ोर से चिल्लाया और फिर वो नीचे बेहोश होकर लेट गई। जैसे ही तीनों दोस्तों ने ये आवाज़ सुनी, वो जल्दी से भाग भाग के सोफिया के रूम में आए, जहाँ पे मारिया और सोफिया दोनों साथ में सो रही थी। फिर उन्होंने बाथरूम का दरवाजे को खोलने का कोशिश किया, पर वो खुल ही नहीं रहा था, वो अंदर से लॉक्ड था।
रायन ने दरवाज़ा तोड़ने का सोचा। श्याम भी इससे मान गया और सोचा कि उसके चाचा इसके लिए उसे डांटेंगे नहीं और वो जाने से पहले दरवाज़ा बनवा देगा। इसलिए श्याम ने रायन को दरवाज़ा तोड़ने के लिए अलाउ कर दिया। रायन ने धक्का मार मार के दरवाजे को आखिर तोड़ ही दिया। जब वो लोग अंदर जाके देखे तो उन्हें मारिया नीचे गिरी पड़ी हुई मिली। फिर उन्होंने उसे बिस्तर पे लिटा दिया और वेट करने लगे कि उसे कब होश आएगा। थोड़ी देर में मारिया को होश आ गया। पहले तो वो आश्चर्यचकित थी और वो इधर उधर देखने लगी कि क्या है उसके सराउंडिंग में। तभी सोफिया बोलती है, मारिया तुम क्या ठीक हो अभी? क्या हुआ, तुम अचानक से क्यों चलाई और नीचे ज़मीन पे हमें तुम बेहोश मिली? फिर मारिया को सब कुछ याद आया और उसने सब कुछ बताया जो जो उसके साथ बाथरूम में हुआ था। तीनों दोस्त हंसने लगे और कहने लगे, क्या मारिया, तुम्हें लगता है कि हम ये बच्चों वाली चीज़ों से डर जाएंगे? झूठ मत बोलो। तभी शीशा टूटने की आवाज़ आती है। श्याम जाके देखता है कि बाथरूम का शीशा टूट गया है और उसके टूटे हुए शीशों के टुकड़े में उसे उस औरत का चेहरा दिखता है। हाँ, वही औरत, bloody mary. उसके हाथ में एक बच्चा भी था। ये देख के श्याम जोर से चिल्लाया और बाथरूम से भाग के बाहर निकला। उसने सबको वो चीज़ बताई। तभी मारिया बोलती है, मैंने कहा था ना, मैंने कहा था ना, मैंने उसे देखा, तुम लोग समझ नहीं रहे हो। पर ये बात रायन और सोफिया नहीं मान रहे थे। तभी रायन बोलता है, रुको मैं बाथरूम में देख के आता हूँ, तुम लोग भी ना कितने डरते हो। फिर रायन बाथरूम में जाता है। तभी उसको सामने में वो औरत बच्चे के साथ लिए खड़ी दिखती है। उसने अपनी लंबी काली टंग से उसको जोर से धक्का मारा। तभी वो दीवार पे जाके पटका गया और उसका ढेर सारा खून बहने लगा। जब श्याम जाके देखा कि उसका क्या हालत हुआ है, वो डर सा गया और वो बाकी दोनों लड़कियों को बोला, हमें यहाँ से निकलना होगा, हमें यहाँ से भागना होगा। तभी वो औरत बाहर आ जाती है और उसने श्याम को उसके गले से उठा लिया और उसको उठाने के बाद उसने उसका गला को मरोड़ दिया। उसने इतना ज़ोर से मरोड़ा था कि उसकी हड्डियों की टूटने की आवाज़ आई थी। तभी सोफिया गिड़गिड़ाने लगी और बोलने लगी, ये तुम हमारे साथ क्यों कर रही हो? हमने तो तुम्हें बुलाया भी नहीं था, बुलाया तो मारिया ने था। प्लीज़ मुझे छोड़ दो, मुझे जाने दो। और वो गिड़गिड़ा रही थी। तभी मारिया ने मौका देख के उस रूम की खिड़की से वो बाहर भाग गई।
उसे लगा कि अगर वो वहाँ से बाहर भाग जाएगी तो वो bloody mary से बच जाएगी, पर उसने ये कभी नहीं सोचा था कि उसके साथ आगे क्या होने वाला है। वो वहाँ से भाग रही थी और वो मेन रोड पे पहुँचने ही वाली थी, तभी उससे वहाँ से एक गाड़ी जाती हुई दिखती है। वो गाड़ी के पास जाने लगी और बोलने लगी, प्लीज़ गाड़ी रोको, मुझे लिफ्ट चाहिए, मुझे लिफ्ट चाहिए। पर तभी उसे पीछे से किसी ने धक्का दे दिया और गाड़ी उसके ऊपर चढ़ गई और मारिया का वहाँ पे एक्सीडेंट हो गया। अगले दिन न्यूज़ में खबर आती है कि कैसे चार लोगों की हत्या हो गई है। एक की हत्या दीवार पे सर लगने के कारण हुई, एक की हत्या गला टूटने के कारण हुई, एक की हत्या एक्सीडेंट के कारण हुई और सोफिया की हत्या गले काटने की वजह से हुई। सोफिया ने bloody mary से कहा था कि उसने उसका मजाक नहीं बनाया था, पर जब मारिया ने bloody mary को बुलाया था तब चारों दोस्त हंस रहे थे। बेवकूफ़ थे वो। उन्हें क्या लगा कि अगर वो bloody mary का मजाक बनाएंगे तो bloody mary उन्हें छोड़ देंगी। वो गलत थे, बेवकूफ़ बच्चे। तो कैसी लगी आपको ये horror कहानी? Do comment down below और ऐसी ही और डरावनी कहानियों को सुनने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching.